हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel के एक और नए video के साथ। तो दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ दोस्तों कि कैसे आप अपने विंडोज़ 11 पर ही Windows 7 का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। दोस्तों मुझे तो पर्सनली मैं आपको बताऊँगा तो Windows 7 Windows 10 से मुझे काफ़ी हद तक, Windows 11 से काफ़ी हद तक ज़्यादा अच्छा लगता था Windows 7। और इसका Start Menu जो सबसे सिंपल था दोस्तों कि आपको कुछ भी ढूंढना हो तो आप सिंपली स्टार्ट बटन पर क्लिक करिए और यहाँ पर से देखिए आपको सब चीज़ देखने को यहाँ से मिल जाता है। यहीं से आप डॉक्यूमेंट खोल सकते हैं, माई कंप्यूटर खोल सकते हैं और काफ़ी चीज़ें आप यहीं से ही एक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप यहाँ पर Windows 7 हो गया, इसके अलावा और भी जो तरीके के यहाँ पर जो आपको Start Menu देखने को मिलते हैं। यहाँ पर देखिए विंडोज़ मॉडर्न स्टाइल है, जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए आपका Start Menu और भी तरीके से चेंज हो जाता है। और यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि हमारा जो टास्क बार है वो भी हमारा एकदम लेफ्ट साइड कॉर्नर में बॉटम में आ रहा है। दोस्तों इसको आप कैसे कर सकते हैं इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए। और भी यहाँ पर से आपको ऑप्शन मिलता है, देखिए हमने जो यहाँ पर एक अलग सेटिंग करा विंडोज 10 स्टाइल, तो यहाँ पर से देखिए हमारा विंडोज 10 स्टाइल में यहाँ पर से हमारा Start Menu आने लग गया है। दोस्तों यहाँ पर से आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पर से लगा सकते हैं कि आप कौन सा वेडजेट या फिर कौन सा तरीके का आप एप्लीकेशन किस तरीके किस जगह पर रखना चाहते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर विंडोज लॉन्चर स्टाइल आ रहा है, इस पर जब हम क्लिक करते हैं तो देखिए हमारा एक विंडोज लॉन्चर तरीके से आ रहा है, यहाँ पर दूसरे तरीके से हमारा यहाँ पर Start Menu आ रहा है। इसी तरीके से यहाँ पर से आप काफ़ी सारी चीज़ें टास्क बार को भी चेंज कर सकते हैं। स्टार्ट ऑप्शन में भी आपको यहाँ पर से देखने को मिलता है, टास्क बार पिन करने का ऑप्शन आता है। टास्क बार मतलब आप जब इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर से काफ़ी चीज़ें ऑप्शन, काफ़ी सारे आपको सेटिंग चेंजेस करने ऑप्शन मिल जाता है। अपने अकॉर्डिंग आप इसे मॉडिफाई कर सकते हैं और अपने तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर से जैसे हमने Windows 7 का सेलेक्ट कर रखा है तो हमारा Windows 7 आ चुका है। Windows 7 अंदर ही आपको यहाँ पर से और भी आ जाता है कॉम्पैक्ट Windows 7 स्टाइल। तो देखिए हमारा कॉम्पैक्ट हो चुका है कि हमारी ये फाइल जो है यहाँ इतने छोटे छोटे आइकन में आ रहा है। इसी के अलावा यहाँ पर से ग्रिड विंडोज सिस्टम जब हम करते हैं Windows 7 तो यहाँ पर से हमारा इस तरीके से ये फाइल देखने को मिलता है। तो चलिए इस video को देखते हैं कि कैसे हम ये सेटिंग कर सकते हैं। तो video को लास्ट तक जरूर देखिए। तो इसके लिए आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। जैसे आप गूगल क्रोम ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको टाइप करना है स्टार्ट डॉग, स्टार्ट डॉग पर क्लिक करना है। Then आप यहाँ पर देखिए स्टार्ट डॉग का एक एप्लीकेशन वेबसाइट है, यहाँ पर से आपको इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसी के अंदर आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है और आपको यहाँ पर से सर्च कर लेना है customization start menu and task bar in Windows 7। इसके अंदर आपको आना है लर्न मोर, या फिर आप सिंपली क्लिक कर दीजिए और आपका यहाँ पर start the industry most advance start menu आ चुका है। इसके अंदर आपको यहाँ पर से आपको इसका एक ओवरव्यू दे दिया जाता है कि आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पर से सिंपली आपको इसको कर देना है ट्राई फ्री। इसको आपको खरीदना पड़ेगा एक महीने के बाद, एक महीने तक का आपका ट्रायल यहाँ पर मिलता है फ्री, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये पसंद आता है तो आप इसके बाद सिंपली आप बाय कर लीजिए। तो बाय का जो प्लान है वो आपको मैं video के लास्ट में बता दूंगा, आप वहाँ पर से भी देख सकते हैं या फिर आप खुद भी अपने गूगल क्रोम पर सर्च करके आप उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ट्राई फ्री पर क्लिक करना है। जैसे आप ट्राई फ्री फ्री पर क्लिक करते हैं तो आपका ये जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर से हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो हम उस फाइल को यहाँ पर से लोकेट कर लेते हैं। तो जो हमारा डाउनलोडेड फाइल में है, तो जैसे डाउनलोडेड फाइल आ जाता है तो आपका देखिए कुछ इस तरीके का यहाँ प्रोग्राम वाले फाइल पर आता है start eleven V two setup. इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, तो डबल क्लिक करना है, यस। इसके बाद ये सेटअप आपका यहाँ पर एक इंस्टॉल होने वाला आ जाएगा, तो एग्री पे कर देना है, नेक्स्ट नेक्स्ट, ये यहाँ पर से आपका इंस्टॉल हो जाए। इंस्टॉल होने इंस्टॉल होने में आपका ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा क्योंकि छोटा सा एप्लीकेशन है, अड़तालीस या उनचास एम बी का आपका ये एप्लीकेशन देखने को मिलता है। तो जैसे आपका ये इंस्टॉल हो चुका है तो यहाँ पर देखिए रिबूट योर ऑर्डर, क्योंकि हमारा यहाँ पर ये पहले से इंस्टॉल हो रखा है तो हमें इसे रिबूट करना पड़ेगा। तो जैसे आप इंस्टॉल कर देंगे तो उसके बाद आपको कुछ इंटरफेस देखने को मिलता है कि आप अपने Start Menu को किधर करना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पर सबसे लेफ्ट सेट कर रखा है तो हमारा लेफ्ट में आ रहा है। इसके बाद सिंपली आपका ये इंटरफेस देखने को आ जाएगा इस एप्लीकेशन का स्टार्ट डॉक का। तो यहाँ पर से आप अपने हिसाब से आप अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं। तो दोस्तों ये video यहीं तक था। अगर video हेल्पफुल लगा हो, ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए जुड़ रहे हैं हमारे चैनल के साथ। अगर video पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल के साथ जुड़े रहिए ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। तो मिलते हैं हम सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।